हलो यूटूब दिस तोबं मग्राल एंड यौर बॉचिंग साइबर बाबा तो फ्रेंड आज के हमारी यह वीडियो एक Q&A वीडियो है मैंने मल्टीपल वीडियो से कुछ कमेंट्स पिक किये हैं जिनका आज इस वीडियो मैं आपको आंसर देने वाला हूँ तो वीडियो की शुरुबात करते हैं हमारे सबसे फर्स्ट कमेंट से जो कि है जैपोड टीवी चैनल की तरफ से इनका कॉश्चन है सर हम अमित बढ़ाना के डायलोक्स या फिर वीडियो को बोलेंगे तो क्या कॉपीरेट इस्ट्राइक आएगी तो भाई आप निस्चिंत रहें नाहीं आ 99 रुपी का डुमिन्स हो रहा है बर जब हम उसे add to card करते हैं तो उसके पैसे बढ़ जाते हैं ऐसा क्यों तेर भाई बिलकुल उस डुमिन के पैसे बढ़ जाते हैं अगर आप किसी भी साइट से डुमिन को पर्चेस करते हैं तो वहाँ पर आपको 99 रुपी या फिर 120 जाता है तो इसका जो सबसे अच्छा option है कि directly आप उस service provider company को call करें जैसे कि अगर आप गोड़ी से domain पर्चेस कर रहे हैं तो आप directly गोड़ी को call करें उनसे आप बताएं कि मैं इस domain को पर्चेस करने वाला हूँ क्या आज की date में कोई coupon code है नहीं आपको definitely coupon code मिलेगा जिसका य सब्सक्राइब से question थोड़ा लंबा है सर्फ प्लीज answer मी मेरा AdSense result $100 हो चुका है लेकिन मैंने अभी तक bank account नहीं बन बाया है जिसको बनने में 15 दिन के आज पास time लगेगा तो आप मुझे यह बताएं कि next month में अपने AdSense में bank account कर सकती हूँ या नहीं तो अगर हम बात करे से पहले अपने AdSense में अपना bank account add करना होगा अगर तब भी आपका bank account नहीं बना है simply आपको AdSense पर जाना है वहाँ पर जाना है आपको payment section पर वहाँ पर आपको एक option मिलेगा payment result तो वहाँ पर by default $100 select होता है तो आप उसे चेंज कर सकते हैं आप उसे $200 कर दें या फिर आप $300 तो जैसे ही आपका account बनता है तो आप उस account को add करें अपनी limit को आप $200 ही रहने दें लास्ट मंत की payment और आपकी इस मंत की payment होगी वह directly आपके bank account में पहुचेगी बट यह सब आपको करना है 12 तारीक से पहले क्योंकि 12 तारीक में AdSense की payment update हो जाती है बरते हम अपने अगले question की तरफ जो कि हमसे पूछा है सब देखो और सब सी को चैनल की तरफ से तो इनका question है वाई यह पताओ कि अगर किसी यूटूबर का watch time एक साल में 4000 नहीं होता तो क्या channel बंद हो जाएगा या फिर monetize नहीं होगा तो बाई channel तो बंद नहीं होगा अगर आपके YouTube channel पर watch time नहीं है तरफ देखो problem बाली बात नहीं है अगर एक साल के अंदर आपको चार गंटे का watch time नहीं मिलता तो कोई problem नहीं अगर एक साल की उपर एक महने लगता है तो आप request कर उसे enable कर सकते हैं दो महने में कर सकते हैं तो problem बाली कोई भी बात नहीं है आप सिर्फ focus करें अपने content पर regular basis पर वीडियो पर बरते हम अपने अगले question की तरफ जो कि हमसे पूछा है टेकनिकल लर्निंग चैनल लें अब इनका question है वाई gadget की वीडियो कहां से लाते हैं तो यह गैजट की जो maximum वीडियो होती है यह आप directly sites से निकाल सकते हैं जैसे कि अगर कोई भी गैजट है तो mostly gadget की official sites भी होती हैं तो आप sites पर जाएं वहां से आप उन्हीं वीडियो को निकालें और उन्हें आप अपनी YouTube वीडियो में यूज कर सकते हैं क्योंकि है maximum promotional वीडियो को आप अपने YouTube में add कर सकते हैं और product की maximum वीडियो तो आपको आसानी से YouTube पर ही मिच जाएंगी बस यहाँ पर देखना यह है कि आप जिस वीडियो को कॉपी कर रहे हैं या फर आप जिस वीडियो को निकाल रहे हैं तो उस वीडियो को जो ओनर है क्या वह कोई company है या फिर कोई channel है तो इस चीज को आपको चेक करना है बढ़ते हम अपने next question की तरब जो कि हम से पूछा है Kataria Tech Channel की तरब स तो इनका question है sir मेरा YouTube channel suspend होने वाला है आप यह बता देंगे कि मेरा AdSense account भी suspend होगा या नहीं तो यह फाई definitely अगर आप YouTube channel suspend होता है तो आपका AdSense account भी suspend होगा इसके बाद हमारा जो next question है वह है फैजल फैजी की तरब से तो इनका question है sir suspend हुए channel की वीडियो को हम new channel पर डाल सकते या नहीं तो भाई definitely आप अपने suspend channel की वीडियो को डाल सकते हैं even मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया था कि आप अपना backup plan लेकर चलें अगर कल आपको चैनल suspend होता है तो फिर आपके पास कोई option नहीं होता आप उसका backup create कर रहे हैं आपके वीडियो की raw file होती है आप उस से purchase करना होता है तो यहाँ पर developer console की बात हो रही है क्योंकि developer console को purchase करने के लिए आपको 25 डालर पे करना होता है तो यह है one time होता है आपको बार बार purchase नहीं करना होता है इसके बाद हमारा जो next question है वह है fancy trailer की तरफ से तो इनका जो question है वह है प्लीज यह बताएं कि हम 4 website को एक ह adsense account से link करें या फिर अलग-अलग id से adsense बनाकर उन्हें link करें हम hosting सिरफ एक ही रखेंगे उस पर हम 4 domain लगाकर website बनाएंगे तो यहाँ पर जो मेरा final suggestion होगा आपको कि आप multiple adsense account ना बनाएं क्योंकि login उन्हें आप एक ही system से करेंगे आप जाहें आप laptop से करें या फिर desktop से वह पर यह adsense account बंद होते हैं इससे अच्छा है आप एक adsense account रखें प्रोफेशनल यह आप अपने काम को करें बढ़ते हम अपने next question की तरफ जो कि हमसे पूछा है डेवी सिंगला ने तो इनका question यह है Amazon seller और Amazon affiliate में difference क्या है तो बहुत जो Amazon का seller account होता है अब seller account का यूज करके आप Amazon पर प्रोड़क को सेल कर सकते हैं आपने जो भी प्रोड़क्स देखते है Amazon पर उन्हें कोई न कोई सेलर विज रहा होता है तो अगर आप अपने प्रोड़क्स को Amazon पर सेल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको requirement होती है Amazon seller account की अब बात आती है affiliate account की तो आप affiliate account होता है एक medi affiliate link फिर आपने उस link को सेश्ट किया multiple users को ताकि वह उस प्रोड़क्स को purchase कर सके हैं तो यहां पर कुछ amount आपको मिलता है commission के तौर पर तो यार इस तरह से दौना account वर्क करते हैं seller account और affiliate account बढ़ते हम अपने next question की तरफ जो कि हमसे पूचा है the viral tube channel ने अब इनका question है online product बेज कर कितनी कमाई हो सकती है please reply तो भाई यह बताना थोड़ा सा मुस्किल होगा क्योंकि online product करके आप यह बहुत कमाई कर सकते हैं जैसे कि अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैंने जो सुरुबात की थी वहाँ पर मैंने कम investment की मैंने अपनी जो सुरुबात की थी वहाँ पर मैंने 50, 20,000 रुपए से अपना e-commerce का business start किया तो यहां पर मेरे जो earning होगी वह मेरे उस invest के साब से होगी अगर सुरुबात में यह आप तगड़ा कमाउंट करते हैं तो आप उससे एच्छा return भी ले सकते हैं तो यह तो बताना थोड़ा सा मुस्किल होगा कि आप products को बिचकर कितना पैसा कमा सकते हैं क्योंकि यह totally depend करेगा आपकी invest क्यूब पर त्यार यह थे हमारे कुछ questions इसके लाब अब अगर आपको कोई भी question है तो आप इस वीडियो के comment section पर hashtag cyberbaba use करके मुझसे कोई भी question पूछ सकते हैं अपनी next Q&A नी वीडियो में मैं कोसिस करूँ है कि आपके उस comment को जरूर से लाइक करूँ तैयर फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे जरूर लाइक करें अगर आप हमारे चैनल पर new है तो आप हमारे चैनल को subscribe भी कर सकते हैं एक नई वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए हैस्टेग साइबर बाबा